रेगिस्तान की बात जब भी होती है तो दिमाग में सबसे पहला नाम राजस्थान आता है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि भारत में राजस्थान के अलावा भी एक गांव ऐसा है जो एक रेगिस्तान है, यहां आपको दूर दूर तक बालू ही बालू दिखाई देगी। ये गांव दक्षिण भारत के कर्नाटक में स्थित है, जहां आपको हर तरफ बालू नजर आएगा। इस गांव का नाम है talakadu, जो पूरी तरीके से रेगिस्तान है। कर्नाटक जैसे क्षेत्र में रेगिस्तान होना अपने आप में चौंकाने वाला दृश्य है। कहा जाता है कि वोडेयर्स के शासन के समय इस जगह पर आपदा आई थी, जिसके कारण ये हरा भरा शहर एक रेगिस्तान में तब्दील हो गया। वहीं अगर स्थानीय लोगों की बात की जाए तो ये जगह एक श्राप के कारण रेगिस्तान में बदल गई। एक कहानी के मुताबिक talakadu की रानी अलमेयू द्वारा ही इस जगह को श्राप दिया गया था, जिसके बाद ये पूरा हरा भरा शहर रेगिस्तान में बदल गया। किसी समय पर यह गांव एक हरा भरा खुशहाल गांव हुआ करता था, जहां पांच माने हुए शिव मंदिर हुआ करते थे। लेकिन फिर अचानक ये मंदिर और यहाँ मौजूद सभी घर रेत के नीचे दब गए, जिनके आज भी कुछ शेष दिखाई देते हैं। कहा जाता है कि सोलहवीं शताब्दी में मैसूर के राजा talakadu पर कब्जा करने के इरादे से यहाँ एक सेना लेकर आए थे। वो यहाँ की रानी अलमेयू के गहने लेने के इरादे से भी यहाँ आए थे, जिसके बाद talakadu की रानी अलमेयू ने अपने गहने कावेरी नदी में फेंक दिए और साथ ही उन्होंने खुद भी इसी नदी में छलांग लगा दी। कहा जाता है कि मरने से पहले अलमेयू ने इस खूबसूरत जगह को रेत में तब्दील होने का श्राप दिया था, जिसके बाद से ये पूरा इलाका रेत के रेगिस्तान के नीचे दबा हुआ है। हरियाली के बीचों बीच बसे इस रेगिस्तान को देखने इस जगह पर पर्यटकों की काफी भीड़ लगी रहती है।